एमसीक्यूज है फैक्ट बेस है rate of change of momentum is the force बहुत सीधा सीधा। अच्छा कुछ मैं उसके क्वेश्चंस करवाता हूँ आपको मोमेंट के। अच्छा ये वाला क्वेश्चन भी बड़ा पूछते हैं बच्चे, एक नज़रों से गुजरा है तो बता रहा हूँ। तो इसमें ये कहते हैं कि ये जो बंदा है the diagram shows a bridge that a student makes on an adventure train the student has a weight W तो अभी ये इस पे लटका हुआ है ना मतलब ये मूव नहीं कर रहा। तो टेंशन का क्या फॉर्मूला होगा? देखिए, इसमें भी टेंशन है टी एक्ट कर रहा होगा इधर और इधर भी एक टी एक्ट कर रहा होगा। टेंशन फोर्स अच्छा इनमें रस्सी का मटेरियल एक ही है ना तो टेंशन सेम होगी। अच्छा और बीच में क्या ऐड कर रहा है? नीचे इस बंदे का वेट ऐड कर रहा है। अच्छा क्योंकि ये लटका हुआ है स्टेशनरी है तो इस वक्त जो है वो टेंशन का एक कंपोनेंट इधर आएगा इसका टी कॉस थीटा और इधर भी एक टी कॉस थीटा आएगा। तो T cos theta T cos theta एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे तो हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे कोई रिजल्टेंट फोर्स नहीं होगी। अच्छा वर्टिकल एक्सिस के ऊपर क्या होगा कि यहाँ पे इस वाली टेंशन का कॉस थीटा और इस वाली टेंशन का कॉस थीटा दोनों ऐड हो जाएँगे। तो यहाँ बचेगा क्या हमारे पास टू टी कॉस थीटा। तो क्योंकि स्टेशनरी है तो वर्टिकल एक्सिस पे भी टू टी कॉस थीटा को हम लोग वेट के बराबर रख देंगे। तो टेंशन बराबर हो जाएगा W divided by two cos theta. तो उसका आंसर ए हो जाएगा। ठीक है जी, क्लियर है बेटा। अगर किसी पे अटक रहे हो तो जरूर मुझे एकदम चैट पे इंटीमेट कर दें ताकि मैं उसको दोबारा एलेबोरेट कर दूं या बता दूं। अच्छा, इस तरह के क्वेश्चंस भी ना बड़ा मतलब अजीब से होते हैं। अब जैसे इसमें ये कह रहा है कि जो फ्रंट व्हील है, drive front wheel drive accelerates in the direction shown, the diagram below shows the direction of the total force exerted by the road on the front wheel. तो अब कौन सी फोर्स होगी? अब देखें, डेफिनेटली जब ये व्हील है, ये गाड़ी आगे की तरफ मूव कर रही है ना, बड़ा टेक्निकल सा क्वेश्चन है। तो व्हील क्या करेगा, ये फ्रंट व्हील घूमेगा कहाँ, पीछे की तरफ। देखिए ये बड़ी समझने की बात है कि गाड़ी अगर आगे जा रही है तो व्हील पीछे घूमता है, यानी कि क्लॉकवाइज घूमेगा। तो ये रोड को ना पीछे की तरफ फेंकेगा। तो फ्रिक्शन कहाँ पे ऐड करेगी इसके ऊपर? इसके ऊपर फ्रिक्शन ऐड करेगी रोड की आगे की तरफ। बेटा मैं अच्छा हुआ कि ये क्वेश्चन पे रुक गया, क्योंकि फ्रिक्शन बच्चा ये समझता है कि डायरेक्शन ऑफ मोशन को अपोज करती है। बेटा 99% केसेस में करती होगी, मगर ये जो गाड़ी का केस होता है ना, ये बड़ा बड़ा अजीब सा केस है। इस केस में गाड़ी जिस डायरेक्शन में मूव करती है, फ्रिक्शन भी उसी डायरेक्शन में एक्ट करती है। I repeat again, the the car is moving to the right. Number one, the car is moving to the right, so the wheel is rotating back in clockwise direction. So wheel is pushing the wheel is sliding against the road in backward direction. मैं यहाँ पे भी एक एरो बना देता हूँ और ये लिख देता हूँ स्लाइडिंग, मैं लिख देता हूँ इसके ऊपर sliding of wheel, sliding of wheel, यानी कि व्हील पीछे की तरफ स्लाइड कर रहा है। तो in reaction in in order to stop the sliding of the wheel, friction is acting forward. तो फ्रिक्शन फोर्स हो गई इस पे फॉरवर्ड। अच्छा, एक फोर्स और एक्ट कर रही है इस पे ऊपर, ये होगी normal contact force of road, of road, normal contact force of road. तो रोड की नॉर्मल कॉन्टैक्ट फोर्स ऊपर एक्ट कर रही है। तो अब अगर मैं इसकी रिजल्ट, अब मैं अगर इसकी रिजल्टेंट फोर्स निकालता हूँ तो ये हो गई फ्रिक्शन, और इसके हेड के साथ नॉर्मल कॉन्टैक्ट फोर्स का टेल ज्वाइन कर देंगे तो ये बनेगी रिजल्टेंट फोर्स। तो रिजल्टेंट फोर्स का एरो सी से मैच नहीं हो रहा, डी से मैच नहीं हो रहा, ए से मैच नहीं हो रहा, बी से मैच हो रहा है। मैच का मतलब होगा तो इसी तरीके से ना, तकरीबन है तो इसी साइड पे ना। अब मैंने मैंने स्केल तो बनाया नहीं है, तो एक अंदाजा यही है कि हमारे पास इस तरह से होना चाहिए इसको। तो इसका आंसर बी हो जाएगा, बी। देखिए बेटा बात क्लियर है यहाँ तक? ठीक है जी, क्लियर है। अच्छा बेटा अगर आप खामोश रहते हैं इसका मतलब मुझे ये लगता है कि आप लोगों को समझ आ गया, तो आगे बढ़ते हैं। अच्छा भाई ये आ गया मोमेंट के क्वेश्चन।
सबसे पहला क्वेश्चन तो ये है कि हेल्ड स्टेशनरी हेल्ड स्टेशनरी का मतलब होता है कि रिजल्टेंट फोर्स भी ज़ीरो है बॉडी पे और रिजल्टेंट मोमेंट भी ज़ीरो है। अच्छा अब uniform rod X Y uniform rod का मतलब क्या होता है कि इसकी एक जैसी लेंथ है। तो इसका मतलब है कि अगर यहाँ से लेके यहाँ तक डिस्टेंस डी है तो यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस भी डी होगा। Find the value of F हमें एफ़ फाइंड आउट करना है। तो भाई अगर आप एफ़ फाइंड आउट करना चाहते हैं तो एफ़ फाइंड आउट करने के लिए आप इस रॉड को, इस वाली फोर्स को रेजोल्यूट करते हैं। तो ये हो जाएगा एफ़ साइन थीटा। अच्छा एक होगा F cos theta. F cos theta जो है ना, वो यहाँ एक्ट कर रहा होगा ऐसे। अच्छा एफ़ कॉस थीटा को मोमेंट कैलकुलेट करते हुए हम कंसीडर नहीं करेंगे and the reason is that because F cos theta pivot में मर्ज हो रहा है, इस पॉइंट को अगर मैं पिवट मानता हूँ if I consider this point as pivot तो अब अगर मैं रॉड को एक दफा आपके सामने बना लूँ ना बेटा तो रॉड के बीच में एक वेट ऐड कर रहा है उसका डब्ल्यू और उसका पिवट से पी से, यानी पिवट से डिस्टेंस है डी और एक फोर्स ऊपर एक्ट कर रही है, इसको हम कहेंगे एफ़ साइन थीटा जो कि in fact F sine thirty है, जो कि हमें निकालनी है। तो इसका पी से, यानी पिवट से डिस्टेंस हो जाएगा डी सब आप बोलेंगे, सर, आपको कैसे पता है ये डी होगा? तो बेटा मुझे तो पता है ही नहीं ना कि पूरी रॉड की लेंथ क्या है। मगर जब पूरी रॉड यूनिफॉर्म है ना, यूनिफॉर्म का मतलब एक जैसी थिकनेस है इसकी, ऐसा नहीं है कि कहीं से कहीं से थिन है और कहीं से थिक है, इस तरह की नहीं है ना रॉड। तो जब रॉड की यूनिफॉर्म थिकनेस है तो it means that के रॉड जो है वो आपकी आ, बिल्कुल बीच में उसका वेट ऐड कर रहा होगा इधर। अगर ये दस मीटर की रॉड है तो पाँच मीटर पे इसका वेट ऐड करेगा तो ज़ीरो मीटर इधर हो जाएगा और टेन मीटर इधर हो जाएगा। तो मुझे तो पता ही नहीं है ना कि दस मीटर है, बीस मीटर है, पचास मीटर है, तो मैंने कहा भाई जितनी भी है तो उसका मतलब सेंटर पॉइंट होगा ना जहाँ पे उसका वेट ऐड करेगा। तो यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस अगर डी है तो यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस भी डी होगा। अच्छा अब मुझे क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट को बराबर रखना है, तो क्लॉकवाइज मोमेंट और एंटी क्लॉकवाइज मोमेंट को बराबर रख लेते हैं। तो वेट की फोर्स कितनी है, टेन न्यूटन है, तो ये हो जाएगा टेन इंटू डी और फिर हो जाएगा ये F sine thirty into D, two D in fact, in fact two D, मतलब पिवट से लेंगे डिस्टेंस तो टू डी हो जाएगा। तो F sine theta F sine thirty into two D, तो बेटा डी में डी कैंसिल, तो this will become ten is equal to F sine thirty into two. तो एफ की वैल्यू बताएँ बेटा, इससे कितनी आ रही है आप लोग, शाबाश बताइए एफ की वैल्यू कितनी आ रही है।
सी आ रहा है आंसर टेन न्यूटन। देखें एफ का आंसर सी आ रहा है। हम्म, हाँ जी टेन ही आया है, क्योंकि five is equal to F sine thirty और साइन थर्टी पॉइंट फाइव होता है, तो एफ का आंसर टेन न्यूटन आ जाएगा। So this is actually C, C is the right answer. अच्छा जी, two forces each of magnitude F act along the edges of the rectangle. Uh, what is the torque about point P? अच्छा अब देखें, अगर मुझे टॉर्क अबाउट पॉइंट पी निकालना है तो एक बात अपने पास जहन में रखिएगा कि ये देखें, ये कपल फोर्सेस है, मैंने शायद आपको पढ़ाया होगा कपल के बारे में ना, कपल फोर्सेस। तो कपल फोर्सेस में मैं अगर आपको दिखाऊं तो मैंने आपको कपल शायद करा दिया था, मोमेंट ऑफ अ कपल में मेरे जहन में है, मैंने करवा दिया है। हम्म, मोमेंट ऑफ अ कपल तो शायद मैंने करवा दिया है आपको। वर्क एनर्जी पावर था, वर्क एनर्जी पावर से पहले ये था मोमेंट ऑफ अ कपल, ये हाँ देखिए ये करवाया था ना मैंने। तो मैंने कहा था कि कपल के केस में आप ईच फोर्स कंसीडर करें और सेपरेशन परपेंडिकुलर डिस्टेंस कंसीडर कर लें इसमें ना। और एक बात और ऐड कर दें कि पिवट को तलाश मत किया करें इसमें ना, पिवट हैज नो यूज, मतलब पिवट का कोई इस्तेमाल नहीं है, पिवट से डिस्टेंस चेक मत करिएगा। आप बस दोनों फोर्सेस में से कोई एक फोर्स कंसीडर करें और उनका सेपरेशन डिस्टेंस देख लें। तो अगर इस बुनियाद पे मैं सवाल को देखता हूँ तो फोर्स तो एफ है और इन दोनों के दरमियान में जो सेपरेशन परपेंडिकुलर डिस्टेंस आ रहा है, एक फोर्स ऐसे एक्ट कर रही है एफ और एक फोर्स ऐसे एक्ट कर रही है एफ, और इन दोनों के दरमियान में सेपरेशन डिस्टेंस है वो बी है। तो ये हो जाएगा F into B, each force into separation perpendicular distance, तो B is the right answer. तो इसका आंसर बी हो जाएगा हमारे पास।
जी जी बेटा आयल बिल्कुल। ठीक है जी, तो ये एफ इंटू बी हो जाएगा हमारे पास। अच्छा अब ये वाला देखें, ये भी हैंग हुआ हुआ है, मतलब ये स्टेशनरी सिस्टम है और साइन बोर्ड का वेट हमें दिया हुआ है। तो कह रहे हैं कि what is the horizontal force exerted by the wall on the rod X Y. तो आपने क्या किया, यहाँ पे इसमें रस्सी है ना, हम्म, ठीक है, तो इसको मैं टेंशन कंसीडर कर लेता हूँ, यहाँ पे टेंशन ऐड कर रही है, ठीक है। तो इस टेंशन के आपने कंपोनेंट किए, तो यहाँ पे ऐड कर रहा है टी साइन थर्टी और यहाँ पे ऐड कर रहा है कितना, सेवेंटी फाइव न्यूटन। वेट इसका वैसे ही नेग्लिजिबल है, मतलब सेंटर में कोई वेट ऐड नहीं कर रहा। तो इसका एक और कंपोनेंट आएगा टी का, तो बेटा टी का जो यहाँ कंपोनेंट आएगा वो टी कॉस थर्टी आएगा, जो कि मोमेंट निकालने के लिए यूजलेस है। तो आपने क्या किया, आपने टी मतलब इसकी वजह से एंटी क्लॉक घूमेगा और इसकी वजह से क्लॉक घूमेगा। तो आपने किया क्या, आपने टी साइन थर्टी को मल्टीप्लाई बाय जीरो पॉइंट फाइव किया और इसको बराबर रख दिया seventy five into zero point five. तो बेटा टेंशन की वैल्यू यहाँ पे कैलकुलेट करके बताएं कितनी आ रही है। मेरे पास कैलकुलेटर नहीं है बेटा, कोई का आंसर आना चाहिए आप लोगों का। Point five point five cancel, seventy five divide by sine thirty, तो I think इसका आंसर वन फिफ्टी आ रहा है। देखिए वन फिफ्टी आ रहा है बेटा आंसर। नहीं नहीं नहीं, डी आंसर नहीं है, वो तो हम अभी देखेंगे। आंसर डी नहीं है मगर इसका आंसर वन फिफ्टी आ रहा है, ठीक है। अच्छा अब देखें, हमें ये देखना है कि what is the horizontal force exerted by the wall on the rod. उसका मतलब है कि अगर यहाँ से एक फोर्स लेफ्ट पे लग रही है तो वॉल की तरफ से भी यहाँ पे एक फोर्स लग रही होगी राइट साइड पे, ताकि ये दोनों फोर्सेस एक दूसरे को कैंसिल कर दो, इक्विलिब्रियम डिस्ट्रॉय ना हो। तो इक्विलिब्रियम को डिस्ट्रॉय होने से बचाना है। तो ये वाली फोर्स असल में क्या होगी, टी कॉस थर्टी ही होगी उसके बराबर। तो हमने क्या किया, वन फिफ्टी कॉस थर्टी निकाल लिया। देखिए कितना आता है वन फिफ्टी कॉस थर्टी।
देखिए कितना आता है, 150 कॉस 30। सो 129.90 मतलब 130 इज द राइट आंसर। तो इसका सही जवाब होगा सी। ठीक है जी। अच्छा बेटा आज।